तो NCB नी मोटी कारेवाही वलसाड ने वापिमा मोटी कारेवाही आतरीश NCBA के जया मेफेडरीन ड्रग नो मोटो जथो जड़पायों शे साड़ा चार किलो मेफेडरीन ड्रग ना जथा साथे बेशक्षनी धरपकड करवाम आवी शे रुपया पंचासी लाकनी रोकर ड्रगम पर मड़ी आवी शे आम आम ले बे लोकों ने अटकायद कराई शे जो मेफेडरान ड्रग के नाम से जाना जाता है इसको हमने सीज किया हुआ है साथ ही इसमें जो इन्वाल्मेंट था जिन दो वेक्टियों का मुख्य वेक्टि जो एक बनाने में इस ट्रग को बनाने के लिए अपनी सेवाएं प्रदान कर रहा था और दूसरा जो इसको मार्केट करता था हुँआ दोनों ही वेक्टियों को हमने इसमें गिरफदार किय एक का नाम प्रकाश पतिल है और दूसरे का नाम सोनू रामनिवास है जो कि फिलाल अभी इनीशियल हमारी इन्वेस्टिकेशन अभी पूछताचिन के साथ जारी है इनको जब हमने पकड़ा है तो इनके पास से 85 लाक रुपीज से उपर का जो है कैश अविलेबिल मिला है और सफलता है क्योंकि अगर आप किसी मैनिफेक्ट्रिंग फिसलिटी को हिट करते हैं तो काफी लंबे समय में जो ट्रेड चला रहा है उसको आप अची तरीके से नुकसान पहुंशा पर तो ये का NCB के बहुत बढ़ी सफलता है मैं समझता हूं सर ये कुछ इंफोमिशन मिल पाई कितने साजों से उप कर रहे हैं किस तरह से चला रहे हैं दिखिए ये ऑपरेशन अभी कल और आज में ही डेवलप हुआ है तो अभी जब तक इसमें बहुत ज़्यादा हम इन्वेस्टिगेशन्स में जाते जब तक उनके स्टेट्मेंट इनके बारे में कमेंट करना थोड़ा से इसमें पॉसिबल नहीं होगा तो ये इनका क्या रोल था प्रकाश भाई प्रोफेशन एक केमिस्ट है और केमिस्ट होने के नाते इसको जानकारी थी कि MD ड्रुगों किस तरीके से प्रिपेर किया सकता है तो ये अपनी केमिस्ट की जो नॉलेज है उसका इस्तिमाल करते हुए इसको इस्तिमाल करते हुए अपना ड्रग मैनिफाक्चरिंग में इसका यूज कर रहा था और फर्दर जो है ड्रग मैनिफाक्चर करने बाद इसको सोनु को प्रवाइट करता था जो कि उसको फर्दर मार्केट में सेल करता था सब्सक्राइब करना मेरे लेवल पर ठीक नहीं होगा बट जनरली यह जो है काफी अच्छी प्राइस कमांड करता है और इंटरनाशनल मार्केट में भी इसकी अच्छी पकड़ है इंसीब कि कि इतने गंटे का पर अपरेशन देख लिए निए निए अगर हम टीम की मेहनत की बात करें तो हमारी टीम लगबग दस दिन से उस इलाके में जो है अपने सर्वेलेंस कर रही तो और दीरे दीर अमने टीम का स्ट्रंथ वहाप बढ़ा है जिस तरह से मारी इंफॉ मेशन डेवलप होना स्टार्ट हुई तो हमारी जो नंबर ओफ टीम संहित चार टीमें एकम से कम उमारी जमीन पर काम कर रहे हैं और 20-20 मेमबर्स जो हमारी टीम के वहाँ पर काम कर रहें तो गुजराथ में अलग अलग जगर से अलग जगर से म्टी ड्रूग्स कुछ दिन आप में अविलिबिलिटी के अगर हम बात करते हैं और कहां से आता है तो इस रूट को थोड़ा सा हिट कर पाना जब तक प्रॉपर इंवेस्टिकेशन नहीं होता किसी चीज में तब तक पॉसिबल नहीं होता है जेनरली एमडी ड्रग को बना पाना इतना मुश्किल भी नहीं होता और इतना असान भी नहीं होता है अंटिल अनलेस आपके पास इसकी अबिलिटीज है जैसे प्रकाश जो है ये खुद अपने आप में केमिस्ता तो ऐसे लोग कई बार इस रास्ते पर भटक जाते हैं और सिंस उनको केमिकल नॉलेज होती है केमिकल के बारे मनॉलेज होती है तो वो अपने इस ग्यान का गलत इस्तमाज जो इस नॉलेज का रॉंग यूज करके सोसाइटी को नुकसान पहुचाने के लिए अभी तक हमारी जो इनिश्यल इंफॉमेशन उसके इसाब से गुज्रात और नेवरिंग माराष्ट्रा जो था वहां पे इसकी सप्लाई चाल रही है किस तरह की सदा की जोगवाई है पैनल्टी की जोगवाई है पैनल्टी इसमें कोई भी कमर्शियल कॉंटिटी अगर हम तो उसमें कम से कम मीनिमम्म 10 जो क्या हुआ होती है यहां पर हम अगर हम कमर्शियल कॉंटिटी की बात करते हैं तो हमने 90 रियुक्स साफ कमरश embarrassing कॉंटिटी इसको पकला है इसकी कमरश electronics contemporary फिफ्टी ग्राम स होती हैं हमने साडे चार कजी पख़आ हुए तो नब्बे गुना हमने कमरशा कॉंटीटी को पकला है तो आई होक कि हम इसदो स्केस को थाहिए को कि मयादी परेखते हैं फड़जू आप होती नंगिऑ है इतनी बड़ी क्वाणिटिटी में इंहित इतन। काफी नेट॑क को हीट किया हूँ पीङॉजर सोर्स और सप्ली को भी हमने हिट किया हूँ झाल